नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। और लोग जानना चाहते हैं कि अगला हफ्ता जो होगा वो शेयर मार्केट का कैसा होगा, क्योंकि पिछले कई हफ्तों से मार्केट डाउन चल रहा है। और मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि मैंने कुछ ख़ासतौर से ऐसी कंपनियों के बारे में बताया था जिनका मार्केट बहुत डाउन हुआ करता था, लेकिन लोगों ने मुझे मेल करके बताया कि ख़ास तौर से आईटीसी का जो मार्केट है, शेयर वैल्यू जो है वो काफ़ी अच्छी हो गई है, जबकि बहुत दिनों से वो पिक्चर में नहीं था। तो दरअसल क्या होता है कि जैसे कोई भी कंपनी होती है, जिस समय उसका फॉर्मेशन होता है वो उसका जन्म समय होता है, और वहाँ पे जो कुंडली बनती है, जो ग्रहों की दशाएं होती हैं, जो नक्षत्र होता है, वहाँ से हम एस्ट्रोलॉजर्स प्रेडिक्शन करते हैं कि कंपनी का फ्यूचर कैसा है। और काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ पे जो मिलती है उससे प्रेडिक्शन सही निकलती है। मेरा ये अनुभव रहा है। तो मेरे फॉलोअर जानना चाहते हैं कि 16 तारीख के बाद जो 16 तारीख से जो हफ्ता शुरू हो रहा है ये कैसा रहेगा। तो देखिए, 16 तारीख को जब मार्केट खुल खुल रहा है तो मिथुन लग्न है और मिथुन लग्न की कुंडली है, और लग्न खाली, दूसरा घर खाली, तीसरा घर खाली, चौथा घर खाली, पांचवें घर में केतु है, छठे घर में नीच का चंद्रमा है, सातवां आठवां घर खाली और नौवें घर में शनि और मंगल है। मंगल 29 डिग्री का है और शनि 0 डिग्री का। दसवें घर में गुरु और शुक्र बैठे हुए हैं, ग्यारहवें घर में राहु और बारहवें घर में सूर्य और बुध बैठे हुए हैं। और मैं इससे मैंने बोला कि बुध वक्री है। तो जब भी कोई ग्रह वक्री होता है तो आप ये मान के चलिए कि अप्रत्याशित उछाल होगा और अप्रत्याशित मार्केट गिर जाता है। ये एक ग्रह, वक्री ग्रह का फल होता है। और यदि मैं बड़े ध्यान से देखूं इस कुंडली को तो मुझे 16 तारीख का जो दिन है, 16 के बाद मैं 17 तारीख का दिन देखूं तो ये मुझे हल्का सा राइज दिख रहा है। मतलब मैं बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ मार्केट जाते हुए नहीं देख रहा हूँ। और 18 तारीख की जो कुंडली बन रही है, ये कुंडली में थोड़ा सा केतु का इन्फ्लुएंस हो जाएगा और चंद्रमा जो होगा वो नीच से ऊपर की राशि की तरफ बढ़ जाएगा, मतलब धनु राशि की तरफ केतु की महादशा रहेगी। तो मैं समझता हूँ कि 18 तारीख का जो दिन रहेगा ये थोड़ा सा उछाल का रहेगा और इसके बाद यही स्थिति 19 को भी है और 20 तारीख को जो शुक्रवार का दिन होगा, मैं समझता हूँ ये एक पॉजिटिव रिजल्ट लेके आएगा। तो मेरा ये मानना है कि ये जो हफ्ता रहेगा ये मिला जुला रहेगा, ख़ास तौर से सभी एंगल से देखा जाए यदि तो। इस हफ्ते में मेरा यही मेरे फॉलोअर्स से कहना रहेगा कि वो थोड़ा सा स्लो चलें, क्योंकि मार्केट उसके बाद धीरे से उठेगा। अगला वीडियो की प्रतीक्षा करिए, मैं उसमें आपको सेक्टर वाइज बता दूंगा कि कहाँ पे किस प्रकार का मार्केट रहेगा, उसके हिसाब से आप लोग अपनी प्लानिंग कीजिए। नमस्कार।